पाकिस्तानी पहले ये समझते थे कि पाकिस्तान के मुसलमानों में ही फॉल्ट है, लेकिन बांग्लादेश में जो सब हो रहा है ये सब देख के समझ आ रही है कि सारे मुसलमान ही शायद इस तरह के।
और रोजाना देश के किसी न किसी कोने में हिंदुओं को निशाना बनाया जा रहा है। अब तो बात यहां तक आ गई है कि हिंदुओं से सीधे प्रोटेक्शन मनी मांगी जा रही है और कहा जा रहा है कि या तो प्रोटेक्शन मनी दो या फिर मारे जाओ या देश छोड़कर भाग जाओ।
अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग लशपश होंगे। Welcome to true reacts. आज का जो हमारा वीडियो है वो कल के वीडियो की तरह का ही है जो कि बांग्लादेश के ऊपर था कि बांग्लादेश की माइनॉरिटीज़ के ऊपर जो जुल्म हो रहा है उसके हवाले से कि आप या तो पैसा दें प्रोटेक्शन के लिए या मर जाएं।
हैं?
वीडियो का टाइटल है, हाँ, इस हवाले से मतलब या हिंदू लोग अपनी प्रोटेक्शन के लिए पैसा दें तो या तो अपनी जान दे दें उसके बदले में। तो ओरिजिनल वीडियो का लिंक defence detective का डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप इनको सपोर्ट एंड सब्सक्राइब करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में जाके आप कर सकते हैं।
बिल्कुल।
वीडियो फिर हम करते हैं स्टार्ट।
स्टार्ट।
बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमले कब बंद होंगे? कब हिंदुओं का कत्लेआम रुकेगा? कब मंदिरों को निशाना बनाए जाने की वारदातें थमेंगी? क्या बांग्लादेशी हिंदुओं की रक्षा के लिए भारत को उन्नीस सौ इकहत्तर दोहराना पड़ेगा क्या? नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। दोस्तों, शेख हसीना के तख्ता पलट के बाद बांग्लादेश में हिंदुओं पर शुरू हुआ हमलों का सिलसिला जो है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है। चाहे बांग्लादेश की अंतरिम सरकार हो या फिर बांग्लादेश की आर्मी, देश में माइनॉरिटी की सुरक्षा के लिए किया गया उनका वादा और दावा केवल हवा हवाई साबित हो रहा है और रोजाना देश के किसी न किसी कोने में हिंदुओं को निशाना बनाया जा रहा है। अब तो बात यहां तक आ गई है कि हिंदुओं से सीधे प्रोटेक्शन मनी मांगी जा रही है और कहा जा रहा है कि या तो प्रोटेक्शन मनी दो या फिर मारे जाओ या देश छोड़कर भाग जाओ। बांग्लादेश में रहना है तो प्रोटेक्शन मनी दो, नहीं तो घर बार जमीन जायदाद छोड़कर हिंदुस्तान भाग जाओ। टाइम्स ऑफ India की यह खबर खौफनाक है। यह खबर बता रही है कि बांग्लादेश में हिंदू किस तरह मौत के साए में जी रहे हैं, किस तरह उन्हें डराया जा रहा है, किस तरह उन्हें अपना सब कुछ छोड़कर भागने के लिए मजबूर किया जा रहा है। यह आप बीती एक बांग्लादेशी हिंदू लड़के की है जिसने स्टूडेंट वीजा पर भारत आकर महाराष्ट्र के एक इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ाई की है। अब वो ढाका में काम करता है। उसके माँ बाप ढाका से करीब ढाई सौ किलोमीटर दूर चटगांव में रहते हैं। जिस जगह उसके माँ बाप रहते हैं वहां और भी हिंदू परिवार हैं। इस लड़के ने बताया है कि पिछले कुछ दिनों से उसके माँ बाप के पास लगातार धमकी भरे फोन आ रहे हैं। फोन पर सीधे सीधे कहा जाता है कि या तो प्रोटेक्शन मनी दो, नहीं तो बांग्लादेश छोड़ दो। इस बांग्लादेशी हिंदू लड़के ने बताया है कि चटगांव में अल्पसंख्यकों के घरों पर मार्क लगा दिए गए हैं। इन सभी लोगों को फोन कर धमकाया जा रहा है। उनसे पांच लाख टका की मांग की गई है। फोन पर कहा गया है कि या तो पैसे दे दो नहीं तो बांग्लादेश छोड़ के भाग जाओ, और अगर नहीं जाओगे तो मार दिए जाओगे। ये बांग्लादेशी लड़का बहुत डरा हुआ है। उसने बताया कि बांग्लादेश के ग्रामीण इलाकों में लगातार हिंदुओं के घरों को निशाना बनाया जा रहा है। भीड़ घरों पर हमले कर रही है, लूटपाट कर रही है, यहां तक कि हिंदुओं को मारा भी जा रहा है। अब इस तरह के वसूली वाले फोन कॉल से बांग्लादेश के हिंदुओं में और ज्यादा डर बैठ गया है।
जरा सोचिए किस डर, किस दहशत के माहौल में जी रहे हैं बांग्लादेश के हिंदू। न दिन को चैन से बैठ पाते होंगे, न रात को सो पाते होंगे कि न जाने कब पागल वहशी कट्टरपंथियों की भीड़ उनके घर पर हमला कर देगी, उनके परिवार को मार डालेगी, उनके घर को आग लगा देगी। शुरुआत में लग रहा था कि आंदोलन और तख्ता पलट के दो चार दिनों के बाद जो है वो हालात सुधर जाएंगे, आम लोगों का जीवन पटरी पर लौट आएगा। लेकिन बांग्लादेश में तो स्थिति रोजाना खराब होती जा रही है, बद से बदतर होती जा रही है।
ये बांग्लादेश के अखबार the daily star की खबर है। तारीख देख लीजिए, पंद्रह अगस्त यानी कल की। बांग्लादेश के ठाकुरगांव में हिंदू परिवार के घर को जला डाला गया। गनीमत रही कि इस हमले में परिवार के लोग बाल बाल बच गए। इससे पहले पड़ोस के गांव में भी हिंदू घर को ठीक इसी तरह निशाना बनाया गया था। यानी हर जगह हिंदुओं के घर की पहचान की गई, उन पर निशान लगाया गया और उन्हें टारगेट बनाया जा रहा है। बांग्लादेश के गाजीपुर में तेरह अगस्त को भीड़ ने दो लोगों को लुटेरा बताकर पीट पीट कर मार डाला। इनमें से एक का नाम सुजान सरकार था। मारे गए लोगों के पास से बंदूक, पिस्तौल, चाकू तो छोड़िए, एक डंडा तक नहीं मिला है। पुलिस भी इस मामले में ठीक ठीक कुछ बता नहीं रही है।
तो क्या इसे टारगेट किलिंग नहीं माना जाना चाहिए? और ऐसा पूरे बांग्लादेश में हो रहा है। अल्पसंख्यकों, खासतौर पर हिंदुओं को निशाना बनाया जा रहा है। अभी मैंने आपको बताया कि कैसे हिंदू परिवारों को फोन करके प्रोटेक्शन मनी मांगी जा रही है। ठीक ऐसा ही कारोबारियों से भी के साथ भी किया जा रहा है, उनसे भी ऐसी ही वसूली की जा रही है।
The daily star की यह खबर आज की ही है। खबर बता रही है कि बांग्लादेश में कारोबारियों से रंगदारी वसूली बढ़ गई है। कुछ इसके पीछे महंगाई को कारण बता रहे हैं तो कुछ तख्ता पलट को। रंगपुर के एक फुटवेयर कंपनी के शोरूम मालिक से पांच लाख टका रंगदारी मांगी गई। धमकी दी गई कि अगर शोरूम चलाना है तो रंगदारी देनी होगी। जाहिर है हिंदू कारोबारियों को स्पेशली टारगेट किया जा रहा है। बांग्लादेश पोल्ट्री एसोसिएशन के प्रेसिडेंट सुमन हवलदार ने बताया है कि वसूली करने वाले बदमाशों के साथ साथ पुलिस को भी रिश्वत देनी पड़ रही है।
यानी बांग्लादेश में कोई भी हिंदू सुरक्षित नहीं है, फिर चाहे वो गांव में रहने वाला हिंदू हो या फिर शहर में रहने वाला हिंदू या फिर कोई कारोबारी हो। और ये तब हो रहा है जब बांग्लादेश की अंतरिम गवर्नमेंट के चीफ एडवाइजर और उनके मंत्रियों ने देश में माइनॉरिटी की सुरक्षा को लेकर कई बार बयान दिए हैं।
बांग्लादेश के interim prime minister Mohammad Yunus तेरह अगस्त को ढाका के प्रसिद्ध ढाकेश्वरी मंदिर गए थे।
उन्होंने वहां हिंदू समुदाय के लोगों से मुलाकात की थी, उनकी सुरक्षा को लेकर आश्वासन दिया था, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। इससे पहले भी मोहम्मद यूनुस ने मुख्य सलाहकार के पद के लिए शपथ ग्रहण करने के बाद कहा था कि अगर हिंदुओं के खिलाफ हिंसा नहीं रुकी तो वो पद छोड़ देंगे। तो क्या डॉक्टर यूनुस का ढाकेश्वरी मंदिर जाना केवल एक फोटो ऑप था? क्या हिंदुओं की सुरक्षा को लेकर उनका बयान केवल लफाजी था, केवल वर्ल्ड मीडिया के लिए किया गया दिखावा था? अगर नहीं तो फिर बांग्लादेश में अब तक हिंदुओं के खिलाफ होने वाली हिंसा कैसे जारी है? चौदह अगस्त को ह्यूमन राइट्स की संस्था एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा कि बांग्लादेश की अंतरिम सरकार को फौरन हिंदुओं और दूसरे अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के लिए कदम उठाने होंगे। अमेरिकी मीडिया ए बी सी न्यूज की खबर तेरह अगस्त की है। रिपोर्ट बता रही है कि शेख हसीना के हटने के बाद से ही बांग्लादेश में हिंसा का दौर जारी है। बांग्लादेश में हिंदुओं के नरसंहार का मुद्दा, उनके घरों और मंदिरों पर हमले का मुद्दा ऑस्ट्रेलिया की संसद तक में उठ चुका है। ऑस्ट्रेलियन एम पी जूलियन लीजर ने बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे हमले को लेकर पार्लियामेंट में सवाल उठाए और उन्होंने इस मामले में हस्तक्षेप की मांग की।
ये कौन है?
Australian
Bangladeshi Hindus are being subjected to increasingly violent persecution. The rule of law and the maintenance of social order in parts of Bangladesh is breaking down. Hindu neighbourhoods have been targeted, with households, temples and workplaces being attacked by large violent mobs. Families have had to flee their homes amid beatings. Looting and arson attacks are rife, with reports that Hindus have been killed in these attacks. The plight of Bangladeshi Hindus cannot be ignored. I call on the government of Bangladesh to uphold the principles of democracy and the rule of law, to ensure the safety and security of all its citizens, whatever their religion or whatever their political affiliation may be. Deputy Speaker, the world is watching.
सवाल तो यू एन से लेकर ह्यूमन राइट वॉच और अमेरिका से लेकर ऑस्ट्रेलिया तक ने उठाए हैं, लेकिन इसका बांग्लादेश के हालात पर कुछ असर होता नहीं दिख रहा है। और तो और वहां की स्थिति और ज्यादा खराब होती जा रही है। वॉइस ऑफ बांग्लादेशी हिंदूज नाम के एक्स अकाउंट पर दावा किया गया है कि बांग्लादेश में अब सरकारी विभागों में काम करने वाले हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है। इस ट्वीट में कुछ पेपर्स की तस्वीरें भी ट्वीट की गई हैं। दावा किया जा रहा है कि हिंदू कर्मचारियों को उनके पहनावे और बर्ताव के आधार पर नौकरी से निकाला जा रहा है। साफ है, ये केवल टारगेट करने का बहाना है। तो सवाल उठता है कि अगर बांग्लादेश और हिंदुओं पर हमले ऐसे ही जारी रहे तो भारत क्या हाथ पर हाथ धरकर बैठा रहेगा? बांग्लादेश के हिंदुओं की रक्षा के लिए भारत क्या कोई कदम नहीं उठाएगा? साल उन्नीस सौ इकहत्तर में पूर्वी पाकिस्तान में पाकिस्तानी फौजियों और रजाकारों ने वहां के बंगाली हिंदुओं और आजादी समर्थक मुसलमानों पर इसी तरह जुल्म ढाए थे। लाखों लाख लोगों को मार डाला गया था, लाखों लाख औरतों के साथ बदसलूकी की गई थी। आज एक बार फिर हालात उसी तरफ बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। कट्टरपंथी बांग्लादेश को पूर्वी पाकिस्तान बना रहे हैं, जहां हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है। तो पंद्रह अगस्त को ही लाल किले से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे अटैक का मुद्दा उठाया है।
बांग्लादेश में जो कुछ भी हुआ है, उसको लेकर पड़ोसी देश के नाते चिंता होना मैं इसको समझ सकता हूं। मैं आशा करता हूं कि वहां पर हालात जल्द ही सामान्य होंगे। खास करके एक सौ चालीस करोड़ देशवासियों की चिंता कि वहां हिंदू, वहां के अल्पसंख्यक, उस समुदाय की सुरक्षा सुनिश्चित हो।
और इस बयान का असर देखिए कि आज ही बांग्लादेश के इंटरिम गवर्नमेंट के चीफ मोहम्मद यूनुस ने पी एम मोदी से फोन पर बात भी कर ली।
ये देख के पढ़।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर बताया है कि मोहम्मद यूनुस ने उन्हें बांग्लादेश के मौजूदा हालात की जानकारी दी। इसके साथ ही वहां शांति और सुरक्षित माहौल बनाने और लोकतंत्र की बहाली के लिए मदद भी मांगी। मोहम्मद यूनुस ने प्रधानमंत्री मोदी को भरोसा दिलाया है कि बांग्लादेश में हिंदुओं और सभी अल्पसंख्यकों की सुरक्षा सुनिश्चित की जाएगी। और ये तब हुआ जब प्रधानमंत्री ने केवल बांग्लादेश के हालात पर चिंता जताई थी। तो बांग्लादेश को चलाने वालों को भी मालूम है कि अगर हालात पर जल्दी कंट्रोल नहीं किया गया और ये जो कट्टरपंथी लोग जो ये सब कर रहे हैं उनको अगर काबू में नहीं किया गया तो भारत भी कोई बड़ा स्टेप उठाने के लिए मजबूर हो जाएगा। नाइनटीन सेवेंटी वन में जब भारत ने ऐसे ही मजबूर होकर कदम उठाया था तो पाकिस्तान के दो टुकड़े हो गए थे। अब इस बार अगर कुछ वैसा ही होता है तो ये भी बांग्लादेश के लिए बहुत भारी पड़ सकता है।
मेरे को ये बता कि ये मेरे को ना बात हजम नहीं हो रही कि ये इतना कोई होने लग गया एकदम से।
हाँ। मैं ये सवाल करने लगा था, मैंने कहा था मुसलमानों, ये पूछने लगा था कि मुसलमानों को कोई चीज़ समझ क्यों नहीं आती सही से कि मामला कोटे का था, चला वो हिंदुओं के ऊपर गया।
नहीं पहले तो नहीं, एक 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 मिनट, पहले ना पहले ना मेरे को बिल्कुल स्टार्ट से बता कि ये हुआ कैसे, ज़रा साधारण अल्फाज में समझाइए मेरे को।
हम्म साधारण तूने लफ्ज़ इतना मुश्किल यूज़ कर दिया और कह रहे साधारण अल्फाज में बताइए, मतलब सादा अल्फाज में बताइए।
हम्म।
हुआ ऐसा है कि जब बांग्लादेश बन रहा था, यानी जब पाकिस्तान ने बांग्लादेश, नहीं नहीं पाकिस्तान तो पाकिस्तान आज़ाद कैसे, पाकिस्तान तो बना है।
हम्म। पाकिस्तान से आज़ाद हो रहा था। और पाकिस्तान से बांग्लादेश आज़ाद हो रहा था ना।
हाँ, जब बांग्लादेश बन रहा था तो वो भी बनने का केस है, क्योंकि आज़ाद तो तब होगा ना जब पहले होगा, जैसे India पहले था तो वो आज़ाद हुआ है।
अच्छा। अच्छा ठीक है। ठीक है।
तो बांग्लादेश जब बन रहा था तो तब बांग्लादेशियों की साइड से जो उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उठ के, जो वो लोग जिन्होंने फ्रीडम फाइटर, जो फ्री में फ्रीडम फाइटर, वो जो फ्रीली वॉलंटरीली जाके लोगों को सपोर्ट दे रहे थे या जाके खड़े हो रहे थे अपने कंट्री के लिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़, हाँ आम बंदे, उसमें कुछ बड़े फ्रीडम फाइटर भी थे, उनके पीछे छोटे फ्रीडम फाइटर भी लगे हुए थे।
हम्म। हम्म। एक आम बंदा जो है। हम्म। हम्म।
तो वो सारे लोग जो थे उनके लिए स्पेशल सपोर्ट दी जब बांग्लादेश बन गया। उन्होंने कहा आपने बांग्लादेश बनाने में बड़ी सपोर्ट की है तो हम आपको बदले में सपोर्ट देंगे।
हम्म।
सपोर्ट उन्होंने क्या दिया, उन्होंने ये दिया कि आप लोगों को हम जो सिविल सर्विसेज है, जो ब्यूरोक्रेसी होती है जिससे सारा निज़ाम चलता है, फॉर एग्जांपल ब्यूरोक्रेसी अब क्या है, अब कोई भी पी एम चेंज होता है तो सिस्टम पीछे वही रहता है, सिर्फ शक्ल ऊपर आके चेंज हो जाती है।
हम्म। हम्म
अब पी एम अगर उसने कोई काम करवाना है, कुछ उसने मालूमात लेनी है, तो वो किससे लेगा? ज़ाहिर है बंदे चेंज हो गए सारे, तो वो अब उसको जो चला गया उसको वापस तो नहीं बुलाएगा ना, उसको तो नहीं बोलेगा कि हाँ आके मुझे ये बताओ।
हम्म हम्म
जो असल टीम है वो उधर ही बैठी होती है, जो वो उनको कहते हैं ब्यूरोक्रेट, जिनके पास सारी इन्फॉर्मेशन, सारा डाटा, सारी स्टैटिस्टिक्स होती हैं, जो सिविल सर्विसेज वाले होते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि हम आपको स्पेशल कोटा देंगे क्योंकि आपने बांग्लादेश बनाने में बड़ी हेल्प की है, तो आपको इतने परसेंट, एग्जैक्ट मुझे परसेंटेज, हाँ आपको गवर्नमेंट जॉब दे देंगे।
यानी कि गवर्नमेंट जॉब दे देंगे एक तरह की आपको।
और कौन सी गवर्नमेंट जॉब?
हम्म हम्म
जो सिविल सर्विसेज की है। तो वहाँ हम आपको, वो बड़ी एक मानी जानी जॉब है India में भी, जैसे यू पी एस सी एग्जाम होते हैं, पाकिस्तान में सी एस एस, समझने के लिए सी एस एस का पता है ना पाकिस्तान में, जो वो एग्ज़ाम पास करके या रैंक करके जो लगता है ना, बांग्लादेश में उसकी बात हो रही है।
हम्म हम्म, पता है। हम्म।
जो वहाँ पे रैंक करके जिसने करना था उनको रैंक की ज़रूरत नहीं थी, उनको ये था कि आपको स्पेशल कोटा देंगे, अगर हंड्रेड परसेंट हंड्रेड सीट्स हैं तो उसमें से इतने परसेंट सीट जो है वो उन लोगों को मिलेंगी फ्रीडम फाइटर।
ओके, ठीक है जी, ओके। अच्छा, माना कि दस सीटें आपकी हो गई।
हाँ वो एग्जैक्ट परसेंटेज मुझे भी ज़ुबानी नहीं याद, आप लोग नीचे कमेंट में बता सकते हैं। वो वैसे मुद्दा भी नहीं यहाँ पे, बात असल में हो रही है हुआ गया। तो वो उन्होंने कहा कि हम आपको इस तरह देंगे, तो वो इतने अरसे से चलती आ रही थी सेवेंटी वन से। अब शेख हसीना ने ये बात बोली कि अब मतलब उनकी पूरी टीम ने आपस में जो भी उनकी बातचीत, उन्होंने ये बात बोली कि ये तो बड़ी देर से चलता आ रहा है, अब तो दूसरी तीसरी नस्ल जो है वो कोटा खा रही है, क्योंकि फ्रीडम फाइटर तो चले गए, उनकी अगली नस्ल भी चली गई, अब तीसरी नस्ल है, दूसरी की तीसरी नस्ल है, तो अब वो नस्ल जो है अब फ्री में क्यों खाए, जिन्होंने दी थी वो तो चले गए, अब ये जो नया पैदा हुआ ये अपनी मेहनत करे, ये टैलेंट के बेस पे आए।
हम्म हम्म। वो स्ट्रगल करे। हम्म।
तो उन्होंने उस कोटे को ख़त्म नहीं करने की कोशिश की, उन्होंने कहा हम इसको कम करेंगे। तो कम करके, हाँ उनकी टीम पूरी ने बोला, मतलब शेख हसीना नहीं बोला, तो हम इसको कम करेंगे, हम कम करके करेंगे क्या, हम कम करके हम जो मेरिट वाला पोर्शन है ना उसको बढ़ाएंगे, कि जो रैंक ज़्यादा लाएगा वो होगा, जैसे India में होता है या पाकिस्तान में होता है।
ये शेख हसीना ने बोला। अच्छा। हम्म हम्म।
समझने के लिए कह लें आप कैसे होता है वो आप छोड़ दें, वो इसलिए मैंने कह दिया ना समझने के लिए कि जिस तरह ये सारी चीज़ें, तो वो हम मेरिट वाला सिस्टम जो है उसको हम ज़्यादा करना चाह रहे हैं।
पाकिस्तान में किधर होता है? हम्म।
ज़ाहिर है अगर सौ सीटें हैं, जब तक यहाँ से कोटा कम नहीं होगा तो मेरिट वाली लिस्ट कैसे बढ़ेगी, वो तो फिक्स सीटें हैं ना।
अच्छा, मैं यहाँ पे यहाँ पे एक ब्रेक लूँगा कि जो हम कहते हैं कि फ्रीडम फाइटर हैं, वो ऑलमोस्ट सारे मुसलमान थे।
हम्म हम्म हाँ ज़्यादा उसमें मुस्लिम ही थे, कुछ दूसरे हिंदू भी होंगे
ओके, ठीक है, आगे चलें।
होंगे हिंदू भी, क्योंकि ज़ाहिर है सारे तो इस तरह नहीं था, जो बंगाली हैं वो अपने लैंड के लिए वहाँ पे भी वफादार थे उस टाइम पे।
ठीक है। हम्म
तो यहाँ से मसला बना है, जब उन्होंने ये बात बोली है शेख हसीना ने, तो लोगों ने ये कहा है कि ये कोटा चेंज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर है अब उनको फ़ायदा मिल रहा था, तो वो लोग तो चीखेंगे, वो बोलेंगे हमें तो अच्छा भला फ़ायदा मिल रहा है, हम लोग हम ये कोटा कम क्यों जाए कि कम क्यों किया जा रहा है।
हम्म।
तो उन स्टूडेंट्स ने फिर बाइकआउट करना शुरू किया, वो आके चढ़ दौड़े हैं और सारी जो भी वायलेंस हुई है, तो वो करते कराते करते करते हिंदुओं की तरफ ये शिफ्ट हो गया सारा जो मोमेंटम है।
यानी कि जो वहाँ की आवा लोकल जनता है, जो कि उसमें सिविल सर्विसेज के
हम्म
उसका रुख मोड़ दिया ना दूसरी साइड पे।
फ्री कोटे में आ रहे थे, एक जो फ्री कोटे में आ रहे थे, उन्होंने चीज़ें एक तरह की अपने इख्तियार में ली और जाके हिंदुओं के पर्सनल चीज़ों को जाकर।
हम्म हम्म हाँ कानून अपने हाथ में लिया और किसी और मामले को किसी और मामले से जोड़ दिया, हिंदुओं के साथ जाके जोड़ दिया।
हम्म।
असल मामला शेख हसीना के साथ था
तो अब मामला यहाँ तक आ गए कि वो
कि अब उनको वहाँ रहने भी नहीं दे रहे, कह रहे अगर यहाँ रहना है तो पैसा दो, प्रोटेक्शन मनी दो या इस देश को छोड़ के चले जाओ या मारे जाओगे।
एक मिनट। अच्छा, अब ये तूने कहा कि ये जो वहाँ के लोकल अवाम है जो फ्रीडम फाइटर के अंदर आते थे इन जनरेशन में वो हैं, लेकिन जो बात सामने आ रही है वो तो ये ना कि जो वहाँ की हुकूमत है वो भी वही कह रही है कि या तो अ, उनको पैसा दो यहाँ रहने का।
हम्म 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 नहीं, हुकूमत नहीं ये कह रही, लेकिन हुकूमत प्रोटेक्शन नहीं दे रही ना हिंदुओं को, मतलब हम कह सकते हैं कि उनके साथ।
फिर वही बात होगी ना, हुकूमत अगर प्रोटेक्शन नहीं दे रही तो मतलब हुकूमत इन्वॉल्व है उस मामले में।
हम्म हाँ, उनके साथ है क्योंकि उनको भी इस बात का डर है ना, ज़्यादा मुसलमान है वहाँ पे, वो उनको प्रोटेक्शन देने आएंगे तो वो असल मामला जो पहले था वो तो पहले ही भूले हुए, वो बिल्कुल ही भूल जाएंगे उस मामले को। अगर ये हिंदुओं को प्रोटेक्शन देने आते हैं तो बहुत बड़ा ख़तरा ये भी है ना। तो यही तो मसला है मुसलमानों का कि हुकूमत भी डरती है मुसलमानों से पंगा लेते हुए, कि उनको इस बात का ख़तरा है कि अगर हम लोग हिंदू के साथ खड़े हुए तो इन्होंने कहना है कि ये मतलब मुस्लिम मुल्क है, तो हमारे साथ खड़े होने के बजाय ज़्यादती हमारे साथ हुई है, उन्होंने और रंग दे देना, ज़्यादती हमारे साथ हुई है, कोटा हमारा खाया गया है और सपोर्ट हिंदुओं को दी जा रही है, सरकार हिंदुओं के साथ खड़ी हो गई।
या सिर्फ इतनी सी बात पे इतनी ज़्यादा दंगे फसाद, ये हज़म नहीं हो रही मेरे को अभी भी।
तो ये दंगे फसाद दुनिया में छोटी छोटी बातों पे ही होते हैं। वो कोई बात बता दे, कोई ऐसी लड़ाई बता दे जो किसी वजह पे होती है, कोई लड़ाई वजह पे नहीं होती, सिर्फ फजूलियात, सिर्फ कम अकली, कम सोच, लड़ाई की वजह ही कम अकली है ऐसी।
कोई भी दंगा, कोई भी इस तरह का।
हाँ, तो और क्या।
या मतलब उनके एक को आग लगा दी घर को, बाल बाल बच गए, मजाक हो रहा है यार ये तो।
हाँ, तो ये यही तो बात है कि मैं यही बात कर रहा था, जो मेरा सवाल था जैसे वीडियो ख़त्म हुआ था, मैं ये कह रहा था कि मुसलमानों को इतनी कम समझ क्यों है अक्सर मामलात में, चाहे वो पाकिस्तान के मुसलमान हो, बांग्लादेश के मुसलमानों ने भी अपना रंग दिखा दिया कि उनको ये बात समझ ही नहीं आ रही असल मामला था कि और पढ़ पीछे किसकी गए। अगर उनको कोटा चाहिए भी था, बात तो वैसे असूलन वैसे सही है मेरे ख्याल से कि उनका कोटा कम करना चाहिए, क्योंकि अब तो दूसरी तीसरी नस्ल आ गई है, अब उनको क्यों मिले,
हम्म। हम्म।
हम्म।
उनके तो बड़ों ने किया था, जो बड़ों ने किया उनको मिल गया हिस्सा, अब तो बिल्कुल ज़ीरो कर देना चाहिए, एक तरह का ज़ीरो कर देना चाहिए, क्योंकि अब मेरिट पे आना चाहिए।
हम्म। असूलन बात करें तो ऐसी है।
हाँ, क्योंकि अब बांग्लादेश की भी बड़ी आबादी है, अब तो मेरिट वालों का राइट खा रहे हैं ना वो लोग, वो तो सरे सर हक खाने वाली बात है जो मेरिट वाले लोगों की है, लेकिन
बिल्कुल।
अच्छा।
उस पर उनको बड़ी तकलीफ़ हुई है। अब उनको इस पर भी तकलीफ़ हुई है कि भाई ये हिंदुओं वाली साइड पे जो सारा ही पीछे चले गए, तो ये बड़ा गलत मामला है ये।
अच्छा, ये यहाँ तक मैं अभी इसको समझ पा रहा हूँ कि एक तरह की जंग शुरू हो गई वहाँ पे।
हाँ, सिविल वॉर जिसको कहते हैं कि सिविलियन आपस में लड़ पड़े,
हम्म। तो ये तो बड़ा गंदा काम हो गया उस तरह के। पहली उनकी एक तरह की एक महीने के अंदर उनकी जो कह रहे हैं कि इकोनॉमी का हाल हुआ है वो कैसा हुआ है।
जो इकोनॉमी का हाल हुआ है।
तो जब ये सिस्टम शुरू हो जाएगा,
और इस तरह के काम होंगे तो और ख़राब हो जाएगा।
हम्म, हाँ,
तो जब आवाम का सारा रुझान ही लड़ाई के अंदर आ जाएगा, तो काम किसने करना है फिर?
हम्म हम्म यही ना, तो इसलिए तो नुकसान हो रहा है, इसलिए तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री या बाकी इंडस्ट्रीज़ भी जो है वो इफ़ेक्ट हो रही है।
गारमेंट्स की इंडस्ट्री बड़ा नाम है उसका बांग्लादेश का।
बहुत बड़ा है, पहले भी था जब ज़ाहिर है पाकिस्तान ईस्ट पाकिस्तान इकट्ठे थे तब भी ज़्यादा वहीं से काम होता था।
हम्म।
शुरू से ही वो जो बांग्लादेश है ना, जो बंगाली साइड है सारा जितना भी है, वेस्ट बंगाल था और वो पूरा जो एक था, तो वहाँ पे कपड़े का काम शुरू से ही बड़े अरूज पे था।
हम्म।
तो असल मामला ये है कि अब जो India है, अब हम ये समझ रहे हैं कि यार India हिंदुओं की सपोर्ट कर रहा है, वो तो अपने अपने आप में बात है ही है, लेकिन उसके साथ साथ बात एक और भी है, बहुत बड़ी बात है। वो बात ये है कि जब वहाँ के लोग जब वहाँ से उनको निकालेंगे, उनको बोलेंगे या तो तुम प्रोटेक्शन मनी दो या तो तुम मर जाओ, तो या तो तुम देश छोड़ के चले जाओ।
हम्म
तो देश छोड़ के कहाँ जाएंगे? कुछ म्यांमार वाली साइड पे जाएंगे, वो पागल हैं उधर जाएंगे, उनको पहले ही पता है कि एक जहन्नुम से निकल के दूसरी में जाने से अच्छा बंदा इधर ही रहे, तो वो India की तरफ आएंगे।
<laughs>
तो India की तरफ जब इस तरह के इतने रिफ्यूजी आएंगे, क्योंकि वहाँ पे हिंदुओं की तादाद भी काफ़ी है, तो जब वो लोग इधर आएंगे India में, तो ज़ाहिर है रिफ्यूजी क्राइसिस वाला जो मसला है, अब इनको चैलेंज होगा एक बहुत बड़ा, तो India को तो फिर बात करनी पड़ेगी ना, जैसे पहले भी हुआ था।
हम्म हम्म हम्म
ये मतलब वही उन्नीस सौ इकहत्तर वाला हिसाब हो गया एक तरह
जैसे पहले भी।
हाँ, कि
का।
हाँ हाँ वही।
उनको फिर बीच में मैदान में आना पड़ा था। तो India को आने का मतलब अगर हम इसको सिर्फ ये रंग दे देते हैं कि वो हिंदुओं की सपोर्ट कर रहे हैं, उनको बड़ी तकलीफ हो रही है कि हाँ बड़े हिंदुओं के साथ जुल्म हो रहा है तो हमारे हिंदू भाई हैं, वो बात अपनी जगह एक होगी। लेकिन असल बात बीच में ये है कि जो रिफ्यूजी यहाँ पे आएंगे, जो वहाँ से लोग भाग के यहाँ को आएंगे, जाहिर है जब इतना लोग तंग करेंगे तो लोग तो आएंगे ना वहाँ से, तो जब लोग वहाँ से आएंगे तो फिर उनका क्या किया जाएगा या उनको कैसे डील करना है, उनको आने देना है उनको नहीं आने देना है।
हम्म हम्म बढ़िया।
तो उस जाहिर है भारत India तो इस बारे में सोचेगा।
आबादी तो पहले ही बड़ी है उनकी।
हम्म
आबादी तो एक बात है ना, दूसरी बात यह है कि वो लोग आएंगे, वो कैसा माइंडसेट लाएंगे, सेटल हो पाएंगे नहीं हो पाएंगे, उनको कहाँ, उनका करना क्या है पूरा। जाहिर है यार इतनी मछलियाँ
हाँ
अच्छा अच्छा,
आ रही हैं।
<laughs> मछलियाँ आ रही हैं।
एक मिनट, नरेंद्र मोदी ने सिर्फ ये बोला कि अ, मतलब क्या बोला उसने, मुझे समझ में नहीं आई कि जल्द वो सॉल्व हो जाए मैटर,
नरेंद्र मोदी ने ये कहा है कि हाँ, वो डिप्लोमेसी के वर्ड में ही बोला है कि हम नहीं पहले कोई बड़ी बात कर देते, देखते हैं किस तरफ चीज़ें जाती हैं, उस हिसाब से हम मैसेज एक दे दिए बस उन्होंने।
उसने मैसेज दिया ना कि आप अगर चाहते हैं इसको बेहतर करना तो आप इसको बेहतर कर लें, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये बेहतर होगा। और उधर से वो उस चीज़ का जवाब भी आया कि हम इसको, उन्होंने मदद भी मांग ली इस चीज़ की।
हम्म
अब इनको मदद देना ज़्यादा बेहतर है या फिर इनको खुद उस मैदान के अंदर कूद जाना वो ज़्यादा बेहतर है। मदद से मुराद ये है कि इन्होंने जो, हाँ जिस तरह मर्जी कह इस तरह कह रहे, तो इनके लिए ये ज़्यादा बेहतर है कि इस तरह सपोर्ट करें और वो अपने ही जगह पर रहें और वहाँ पे सुकून हो।
मतलब कोई फाइनेंशियली सपोर्ट कर दी इसने यार ऐसे फिर।
लेकिन बहुत बड़ा चैलेंज है ना ये, सिर्फ पैसे का मसला नहीं है, ये साइकोलॉजिकल बहुत बड़ा मसला है कि जो मुस्लिम मुस्लिम है वहाँ के, वो लोग भी रिवोल्ट तो उन्होंने पहले ही किया हुआ है, वो लोग फिर बोल पड़ेंगे। रिवोल्ट तो नहीं एक तरह कह सकते, रिवोल्ट तो तब होगा ना जब उनके ऊपर जुल्म हो रहा होगा। तो जुल्म तो नहीं हो रहा था जो कोटा हटा रहे थे, ये हटा भी नहीं रहे थे, कम कर रहे थे। हटाने का मतलब तो ये ना उन्होंने बिल्कुल हटा दिया। तो मुसलमान तो यार फिर हर जगह ऐसे करते हैं यार,
अच्छा मेरे को पहले एक बात बता, अगर नरेंद्र मोदी,
ये जगह शेख हसीना क्यों भागी?
इसी डर से भागे वो चढ़ दौड़े थे।
मैंने सुना उन्होंने पता नहीं कितने हज़ारों के हिसाब से कत्ल कर दिए।
तो बड़े जुल्म हुए वहाँ पे, बड़े लोग मारे गए हैं। वो वहाँ सिविल वॉर वाला सीन है फुल टाइम, जिसको सिविल प्रॉपर सिविल वॉर कहते हैं ना, वो है। और असल इसमें घी वाला काम उन्होंने और कर दिया जो हिंदुओं के पीछे पड़ गए।
अच्छा
उन्होंने, मैं मुझे पता क्या लग रहा है, इन्होंने शिफ्ट किया है। जब सिविल वार शुरू हुई है ना तो उसके बाद इन्होंने हिंदुओं वाली साइड पे,
हम्म तो सारा मोमेंटम उधर ले गए ना। असल मामला अब देख कहाँ से कहाँ चला गया।
हाँ
उन्होंने कहा हिंदुओं का तो ये तो वो इस तरह सारा।
वो चेंज कर दिया सारा कुछ। मतलब
हाँ, वैसे मुझे एग्जैक्ट मामले का नहीं पता हिंदुओं की तरफ किस तरह गया, लेकिन मेरा थोड़ा सा अनुभव ये कहता है कि हिंदुओं ने कोई ना कोई बात की होगी बीच में कि हाँ ऐसा ही होना चाहिए, तो उनके पीछे लग गए होंगे, क्योंकि ज़ाहिर है पहले ही नफरत है
मुझे
हम्म
कि अब ये देखना ये चीज़ कहाँ से आ रही है कि मुसलमान जो है वो हिंदुओं के पीछे ही क्यों इतना लग गए हैं। असल तो डिसीजन लेने वाली शेख हसीना थी, तो उनके पीछे लगने के बजाय जिसने सेकंड नंबर पे उनको सपोर्ट करने की कोशिश की उनके पीछे लग गए, असल बंदे को पीछे छोड़ या असल टीम को पीछे छोड़ के, जो वहाँ की सरकार थी उसको छोड़ के हिंदुओं के पीछे लग गए।
हम्म हम्म
तो असल को छोड़ के दूसरी तरफ लग जाना, बेशक उन्होंने इस हक में बात की कि हाँ सरकार के हम साथ हैं, लेकिन असल तो बात वही कर रहे थे ना पहले। लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये चीज़ कहाँ से आती है कि वो इतना उसके ऊपर जुल्म करने लग गए कि इतनी नफरत क्यों आ रही है, ये कहाँ से चीज़ पैदा हो रही है कि हिंदुओं को हमने सांस भी नहीं लेने देना, ऐसी तो नहीं आ रही ना, इतने लोग तंग कर रहे हैं तो कहीं से तो ये कहीं से तो ये खुराक भरी जाती है ना, कहीं से तो ये फ्रूट दिया जाता है कि भाई इसको तुमने खाना है और इसको फिर तुमने उस हिसाब से जो भी तुम्हारा हाजमा है उस हिसाब से तुमने प्रोसेस करना है।
हम्म लेकिन ये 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 जो मुस्लिम है, ये ज़्यादातर मुस्लिम एशियन है जिनका ये माइंडसेट है। अभी देखें हम अगर सऊदी अरब को देखें या कि जहाँ से इस्लाम बना या जहाँ से इस्लाम की जो शुरुआत थी वो तो सऊदी अरब से थी। तो अगर हम वहाँ के देखें तो वहाँ के मुस्लिम और पाकिस्तान के मुस्लिम या एशिया कंट्री के जो मुस्लिम हैं उनमें बड़ा डिफरेंस है।
डिफरेंस है ना कि उन्होंने सेकुलर बनने की कोशिश कर रहे हैं जितना ज़्यादा हो सकता है।
यही तो मैं कह रहा हूँ कि एक्चुअल में अगर हम देखें,
सेकुलर यही कि मतलब कि रिलीजन और जो कॉन्स्टिट्यूशन है अलग अलग हो, बिल्कुल कोई वास्ता ही ना हो, बंद कमरे में जो नमाजें पढ़नी है पांच पढ़नी जो मर्जी करो, लेकिन उसको पार्ट नहीं बनाओ उसको। इस वजह से वो लोग कर पा रहे हैं। अगर वो लोग भी ये काम करें ना तो वो लोग भी इधर ही खड़े होंगे।
मैं यही कह रहा हूँ कि वहाँ पे एक चीज़ है, फॉर एग्जांपल एक चीज़ है,
मैं इस बात को नहीं मानता वैसे।
यार अब दमन सोल्यूशन तेरे सामने है, मतलब रिजल्ट तेरे सामने है, सोल्यूशन क्या है?
नहीं, अगर एक चीज़ है जहाँ से वो स्टार्ट हुई है, जो उसकी मेन बेसिक जगह है, वहाँ पे वो चीज़ उस तरह नहीं है, तो वो जो कंट्री जहाँ पे ये हुआ भी नहीं है, कंट्री से मुराद ये खित्ता कह लो या कुछ भी
नहीं।
हम्म
कह लो, एक ज़मीन का पार्ट कह लो, कि एक चीज़ जहाँ की बेसिक है वहाँ पे वो चीज़ नहीं है, दूसरी साइड पे वो उससे भी ज़्यादा है, तो ये कैसा?
हम्म उसकी वजह यही है ना कि उन्होंने उसको अंदर नहीं घुसने दिया रिलीजन को, सेकुलर रहे हैं वो। एम बी एस जो है ये ये हारिस सुल्तान, हम्म वो वो लोग भी वो भी सेकुलर।
नहीं नहीं, एम बी एस से अलावा भी बात करें, अगर हम पिछली हम इससे पीछे की अगर बात करें, पीछे से भी हमें यही मिलता है कि वो इस तरह के लोग नहीं है।
हम्म यार पीछे से कहाँ मिलता है सऊदी अरब की तो अब इस तरह चढ़ान हो रही है ना, पहले तो सारा का सारा तेल के ऊपर चल रहा है।
ओहो, मैं कह रहा हूँ तेल के ऊपर चल रहा होगा।
अब उनको तेल वाला सीन जब ख़त्म होगा तो उनको लग समझ जाएगी, वो तो उनका कुदरती वसाइल निकल आया ना।
ओहो,
बंदा इनसे तब पूछता कि अगर इनके पास ये तेल ना होता और इनके पास ये तेल निकालने के वसाइल भी ना होते तो फिर बंदा इनको पूछता कि तुम लोग किधर खड़े हो।
मैं कहता हूँ अगर फॉर एग्जांपल आज जो भी आप आपकी जो भी आज कंडीशन है या जिस तरह आप बात करते हो या जो भी एक कह लो कि एक आपको एक सिस्टम दिया गया घर की तरफ से, तो वो सिस्टम के आपके ऊपर कोई ना कोई तो उसका असर होगा ना।
जो चार पैसे हैं सारे तेल के पैसे हैं। हम्म हम्म
तो इस तरह अगर देखें तो ये जो एम बी एस है, ये जो बाकी इससे पहले जो बादशाह थे, जो भी उन बादशाही वाला निज़ाम है, वो भी तो उसी नस्ल के थे ना।
हाँ असर तो होता है। हम्म हम्म
मतलब तो उन्होंने कोई ना कोई चीज़ उसके अंदर से देखी या पढ़ी या अपने बड़ों से देखी, तो उसकी वजह से उन्होंने।
हम्म
लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जहाँ से इस्लाम ने जन्म लिया है, जहाँ पे इस्लाम आया सबसे पहले, वहाँ पे ये चीज़ें उस तरह नहीं है।
हम्म हम्म उसकी रीज़न है ना कि उन्होंने उसको सेकुलर बनाया ना, इस वजह से नहीं है सेकुलर बनाया।
तो ये गलती हमारी है ना, इसका मतलब तो ये हुआ ना कि हम लोगों ने उस चीज़ को।
हाँ तो सेक यही तो यही तो लोग सारे कहते हैं कि सेकुलर बनाओ, कि रिलीजन को और कॉन्स्टिट्यूशन को अलग अलग रखो, बिल्कुल अलग अलग, उनको मिक्स नहीं करो, चाहे वो यू ए ई हो, चाहे वो कतर हो, चाहे वो ओमान हो, चाहे वो सऊदी अरब हो, सारे जितने भी ग्रो कर रहे हैं ये सारे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जित, जितने परसेंट उन्होंने सेकुलर है, जित कितने परसेंट कैसे, जितने परसेंट उन्होंने रिलीजन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट बनाया हुआ है, जो हंड्रेड परसेंट सेकुलर हो गए वो तो बड़ी स्पीड से ग्रो कर रहे हैं।
हम्म
एम बी एस से पहले के जो इनके अब्बू साहब जो थे वो तो उस टाइम पे तो इतना नहीं था सऊदी अरब का क्रेज़ जितना अब हो गया।
हम्म
अब तो हर चीज़ ही है कि सऊदी अरब में ये भी है, सऊदी अरब में ये भी बन रहा है, सऊदी अरब में ये भी चीज़ें आ रही हैं, सऊदी अरब में ऐसा भी हो रहा है, ये डेवलपमेंट हो रही है, वो डेवलपमेंट हो रही है। अब जिस तरह कहा जाता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा जो क्रेन्स काम करती हैं वो you Dubai में करती हैं, यू ए ई पूरा सारा मिला के जो है। तो अब सऊदी अरब भी उस लिस्ट में बड़ा ऊपर आ रहा है कि वो उन नई चीज़ों को welcome कर रहे हैं, उन सारी नई चीज़ों को। उसमें अब ये नहीं कि डांस शराब नहीं, वो फ्रीडम कि जिसका जो माइंड है वो खुद ग्रो करके उस चीज़ को यस या नो करे।
इतनी फ्रीडम है कि एम बी एस जो है ना मदीना मुनव्वरा के अंदर गाड़ियाँ लेके घुस गए, इतनी फ्रीडम हो गई है।
ओ यार गाड़ियाँ और वो रेड़े लेके जाएं, किस तरह लेके जाएं? अच्छा गाड़ियाँ लेके नहीं घुसता, फॉर एग्जांपल गाड़ियाँ क्या कह रहा है, जो ट्रांसपोर्ट वाली गाड़ियाँ, मुझे
हाँ जी, मदीना मुनव्वरा में लोग जूता पहन के नहीं जाते हैं।
यार जूता पहन के नहीं जाते। मुझे एक बात बता, वहाँ वो लोग कैसे वो चीज़ पे ट्रांसफ़र करेंगे? खोते रेड़े पे? तो खोते रेड़े पे बेइज्जती नहीं होएगी? उस पर भी तो टायर लगा है, उस पर भी तो गधा है वो या घोड़ा है,
भाईजान मदीना मुनव्वरा जो है एक मस्जिद है, मस्जिद के अंदर वाले हिस्से में ना
सामान कैसे अंदर पहुंचाएंगे वो इतना जो स...
वो सामान नहीं पहुंचा रहे। वो एम बी एस का जो शहजादा है ना, वो जनाब वाला मदीना मुनव्वरा में सफ़र कर रहा है गाड़ियों में बैठ के। जाके देखो वीडियो ज़रा, फ्री फ्रीडम की बात करते हो आप।
अब इसमें बंदा क्या कह सकता है, ठीक है जो तुम लोगों का ओपिनियन है, मैं तो बस एक सिंपल सी बात कर रहा हूँ कि इस चीज़ को हम प्राइवेट रखेंगे तो हम लोग बचे रहेंगे, इस चीज़ को हम प्राइवेट नहीं रखेंगे तो हम लोग ऐसे ही बात करेंगे।
यार मैं प्राइवेट और
ये तूने अभी बात की है ना कि वो गाड़ी लेके वहाँ जा रहा है, ये भी इसलिए तूने बात की है क्योंकि हमने इस चीज़ को पब्लिक माना हुआ है। जब हम लोग इसको प्राइवेट मान लेंगे तो फिर हमें क्या इससे लेना देना, हमारा डायरेक्ट खुदा से ताल्लुक होगा, हमारा किसी से लेना देना ही नहीं है। कौन मस्जिद में क्या लेके जा रहा है वो उसका एक अपना पर्सनल मैटर है। वो वो जिस तरह खुदा को देख रहा है, उसने मस्जिद बनाई जैसे किया, जो भी उनको विरसे में मिली सब कुछ हुआ, उन्होंने अपने हिसाब से देखा। हम लोग उसको ऐसे करके देखते हैं ना, तो हम डायरेक्ट क्यों नहीं देखते?
माशाअल्लाह सुभान अल्लाह।
अब ये ये हमें बता, वही बहुत लंबी बहस जा ये और तरफ चली गई है।
अच्छा अच्छा एक मिनट एक मिनट एक ओ नहीं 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 एक मिनट, सिर्फ सिर्फ सर एक मिनट, सर एक मिनट, मैं छोटी सी बात करता हूँ कि पाकिस्तानी मुसलमान जब बाहर जाते हैं तो वहाँ जाके कचरा करते हैं।
हम्म हम्म
हम कहते हैं कि यार जब आप किसी दूसरे की जगह पे जा रहे हो तो उनके कुछ एटिकेट्स हैं, कुछ उनके मैनर्स हैं, आप उनको फॉलो करो, नहीं करने तो वापस जाओ, तंग क्यों कर रहे हो, ऐसे बोलते हैं।
हम्म हम्म हाँ
तो भाई देखो, एक मस्जिद बना दी है, मंदिर बना दिया है, इबादत गाह बना दी है, उसका अपना एक उसका अपना एक सिस्टम है, आप उसके अंदर रह के काम करो।
हम्म
आपने कोई चवल मार रही है, आप मस्जिद से बाहर आओ, आप मारो, आपको कौन रोक रहा है?
यार ये मुझे एक बात बता, ये हिंदुओं के मंदिरों में इतना पंगा क्यों नहीं होता? वहाँ पे भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो वो लोग अपने अपने धार्मिक रिचुअल्स के मुताबिक उनको लगता है कि यार ये नहीं होना चाहिए, लेकिन वो इतनी बहस वहाँ पे तो नहीं होती, ये मुसलमानों में ही होती है इस तरह की बहस।
तो मेरी बात नहीं समझा, क्या समझा?
मैं तेरी बात समझ गया हूँ, मैं कह रहा हूँ कि ये कह रहा हूँ ना कि उनका जो जो भी सारा मसला है, जो हम किसी जगह पे जब जाते हैं तो हम वहाँ के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हैं, हाँ, तो वो करना चाहिए।
हम्म करना चाहिए।
तो मैं मेरा उसके बदले में काउंटर सवाल यही है कि ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं ये हिंदुओं के मंदिरों में क्यों नहीं होती? हिंदुओं के मंदिरों में या हिंदुओं का हमने ओप की जितनी पॉडकास्ट में ओपन बात होती है ना India में, अगर इतनी पाकिस्तान में होने लग जाए ना तो उसका पॉडकास्ट ही बैन कर दें। इतने वो लोग ओपन माइंड है, इतने वो लोग इस चीज़ को लेकर लाइक माइंडेड हैं, मतलब लाइट माइंडेड हैं कि वो कि दूसरा जिस तरह कर रहा है करे, उसने गणेश को पूजना है, उसने प्रभु को पूजना है, उसने काली माता को पूजना है, उसने इस तरह से पूजना है जिस तरह पूजना है पूजे, उसने मंदिर वहाँ पे अपने बनाया है, उस मंदिर में जो जो मर्जी करे, उसका अपना लेना देना अपने खुदा के साथ, अपनी काली माता के साथ, अपने प्रभु के साथ, गणेश के साथ, विष्णु के साथ, जिन जो भी सारे हैं उनके साथ, वो अपना देखते हैं कि मैंने क्या करना है। यहाँ एक अलग ही सिस्टम शुरू हुआ है कि चलो जी सबको एक पॉइंट पे रखा हुआ है और सारे उसके ऊपर जो है वो, ये हम एक नई बहस में पड़ गए।
ओके ओके अच्छा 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 एक मिनट यार, सर सर एक छोटी सी बात, छोटी सी बात कि वहाँ पे India में एक ऐसा मंदिर है जिसको दिन तोड़ने की बात की थी या उसको कन्वर्ट करने की बात की गई थी मस्जिद में।
ये किसी
उन्होंने कहा कि यार ये हमारा जद्दी पुश्ती एक सिस्टम है, ये हमारा मंदिर है, मेहरबानी फरमाओ ना करो। ऐसी बात है कुछ, मुझे याद नहीं कौन सी जगह है वो।
और नहीं, वो वही राम मंदिर में रहा है, उसकी बात करो।
हम्म
अब मैं बंदा पूछे कि यार आप जैसे ये कह रहे हो कि यार ये हमारी जद्दी पुश्ती है, बुज़ुर्गों से चलती हुई आ रही है, हमारी निशानी है, इसको आप ना छेड़ो।
हम्म हम्म
मैं कह रहा हूँ इस तरह, मैं मैं इंडिविजुअल कह रहा हूँ कि जो मदीना मुनव्वरा या खाना काबा, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि एक नस्ल दर नस्ल या एक कह लें कि बहुत पुरानी एक मज़हब से रिलेट चीज़ चल रही है हमारी। सबसे हम कहते हैं कि ये पाक और कदीम चीज़ है हमारे लिए, उस तरह कुरान पाक भी उसमें आती है। तो आप मेहरबानी फरमाओ इसकी हदूद को आप छोड़ के बख्शिश, इसको बख्श दे दो, बाकी जो मर्ज़ी करते रहो। आप कह रहे हो कि मैंने सऊदी अरब में नाच गाना शुरू करना है, शराबें खोलनी है, मैंने सिर्फ बात की है और मैंने कहा कि ओके मर्ज़ी आपकी, आपको नहीं लग रहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए या ऐसा होना चाहिए तो मैं कुछ नहीं कह सकता। लेकिन अगर आप गाड़ियाँ लेके ही अंदर घुस जाओ भैया मस्जिद में आप चप्पल पहन के जा सकते हो? दिल मानता है आपको उस तरह? मैं एक बात कर रहा हूँ आपसे, पर्सनल बात कर रहा हूँ।
नहीं, मेरा तो नहीं मानता, उसकी रिस्पेक्ट के लिए।
तो आपका जो, हाँ, जो आपका जो जहाँ पे आपका है ना मदीना मुनव्वरा, वहाँ का जो वज़ीर आज़म जिसको हम कह रहे हैं कि ये बड़ा लिबरल होने वाला है और ये ऐसा वैसा, वो उसके अंदर गाड़ियाँ समेत एक नहीं दो नहीं तीन नहीं अपना पूरा प्रोटोकॉल लेके मदीना मुनव्वरा के अंदर घुस गया।
मैं मैं एक बात करना चाहता हूँ, सुन मेरी बात उसका।
वैसे ये अलग टॉपिक है, इसके ऊपर हम बहस नहीं करें, किसी और दिन जब इस पर मामला आएगा फिर हम कर लेंगे।
और हाँ
हमारा मुद्दा वैसे और था, इस पर तो हम हल्के फुल्के अंदाज में है ना, हम इसमें ज़्यादा डीप चले गए, तो ये मामला होते रहेंगे। अब्दुल का वैसे मैसेज जो था, जो भी उसकी बात थी मौलवी साहब के आपके सामने आ गई है।
बिल्कुल
इसके ऊपर सारा जो ओवरऑल हमारा ओपिनियन था, हमारी जो राय थी, उसके ऊपर आप लोगों का क्या ओपिनियन है कमेंट्स में लाजमी बताइएगा।
बिल्कुल।
इस वाले वीडियो में फिर इतना ही, मिलेंगे फिर हम आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।
अल्लाह हाफ़िज़।